ओम श्री गणेशाय नमः। आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे मिथुन राशि के बारे में। 16 अप्रैल गुरुवार का दिन आपके लिए कैसा रहने वाला है? दोस्तों, हमारा राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। 16 अप्रैल गुरुवार को वैशाख मास के कृष्ण पक्ष की नवमी तिथि सायंकाल में छह बजकर तेरह मिनट तक रहने वाली है। उसके बाद दशमी तिथि प्रारंभ होगी। इस दिन श्रवण नक्षत्र रहेगा। पूरे दिन चंद्रमा का नक्षत्र रहने वाला है। साध्य योग में चंद्रमा मकर राशि से गोचर करेंगे। राहु काल का समय दोपहर एक बजकर सत्तावन मिनट से लेकर तीन बजकर चौंतीस मिनट तक रहेगा। इस समय में किसी भी नए व शुभ काम की शुरुआत नहीं करनी चाहिए। ग्रह गोचर के आधार पर ग्रहों की स्थिति इस प्रकार बन रही है कि सूर्य मेष राशि में, बुध मीन राशि में, शुक्र वृषभ राशि में, मंगल बृहस्पति शनि मकर राशि में, राहु मिथुन राशि में और केतु धनु राशि में रहने वाले हैं। दोस्तों, गुरुवार का दिन आपके लिए कई मामलों में बहुत खास और कई मामलों में खराब साबित हो सकता है। गुरुवार के दिन अलगाव की स्थिति बन सकती है। इस दिन आप पर स्वार्थ हावी हो सकता है। गुरुवार के दिन बोल बिगड़ने वाले हैं। आपकी लव लाइफ में गड़बड़ होने की संभावना भी बनी हुई है। प्रेम संबंधों में कड़वाहट इस दिन आ सकती है। मन बेवजह परेशान भी हो सकता है। इस दिन आपको अपनी सेहत का खास ख्याल रखना होगा। हालांकि पहले से स्थिति में सुधार होने की संभावना है। पारिवारिक रिश्तों में भी सुधार आएगा। हर संभव मदद घर से प्राप्त होगी। गुप्त धन मिलने की संभावनाएं बहुत प्रबल रहेंगी। पूजा पाठ में, धर्म आध्यात्म में, गुप्त विद्याओं में भी रुचि बढ़ सकती है। इस दिन गुप्त संबंध भी बन सकते हैं। गुरुवार के दिन खूनी रिश्तों को छोड़कर आप नए लोगों पर ज्यादा भरोसा कर बैठेंगे। दिल से जुड़े लोगों का दिल भी तोड़ सकते हैं। प्यार में धोखा करने से इस दिन बचना चाहिए। नए संबंधों में जल्दबाजी से नुकसान हो सकता है। मिथुन राशि वालों, गुरुवार के दिन व्यापार व नौकरी के हालात सामान्य रहेंगे। धन आने की संभावना है, लेकिन अनावश्यक खर्च भी आ सकते हैं। पुराने मित्रों से व भाई बहनों से नाराजगी कल दूर हो जाएगी। संतान के प्रति व्यवहार अच्छा रखने की जरूरत है। वैवाहिक जीवन में भी मधुरता बनाए रखने का प्रयास करें। नए काम की शुरुआत के लिए दिन ठीक नहीं होगा। व्यापारी रिस्क लेने से बचें। इन्वेस्टमेंट इस दिन नहीं करनी चाहिए। पुराने कर्ज से मुक्ति मिलने का रास्ता इस दिन मिल सकता है। पहले से चल रही परेशानियां दूर होने की संभावना बनेगी। दोस्तों, इस दिन आपका भाग्य प्रतिशत साठ प्रतिशत रहेगा। इस दिन आपके लिए शुभ रंग सफेद होगा। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगे, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और कमेंट बॉक्स में ओम श्री गणेशाय नमः जरूर लिखें।